Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Teaching Subject. This is NikitaTiwari. आज की वीडियो में हम आपका थोड़ा सा टेंशन दूर करते हैं और हम ट्राई करेंगे कि कल आपकी जो लिस्ट आने वाली है उसके लिए आपको मेंटली प्रिपेयर कर दें। आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, रिमाइंडर हम यहाँ पे एक बार लेके आएंगे। और जो कुछ डाउट आ रहा है आपका, एक कि बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं, अभी लिस्ट भी नहीं आई और आपको कॉल्स आ रहे हैं डाइट से, वो क्या है, उन सबको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स बढ़ाइए <laughs> ताकि मैं भी मोटिवेट हूँ आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। देखिए, सबसे पहले तो कल बारह तारीख है, तो आपकी फर्स्ट merit list आएगी। फर्स्ट जो रैंक लिस्ट है कि आपको कौन सा डाइट मिला वो कल आपको पता चल जाएगा। अब वो लिस्ट कभी भी आ सकती है, ज़्यादातर चांसेस है कि दस बजे के बाद आए, क्योंकि सारे जो ऑफिसेस होते हैं वो सब दस बजे के बाद खुलते हैं। तो दस बजे के बाद कभी भी आपकी लिस्ट आ सकती है। वो आज रात में भी डाल सकते हैं, वो उनके ऊपर है। जैसे ही लिस्ट आ जाएगी आपका एडमिशन स्टार्ट हो जाएगा। लिस्ट आई दस बजे तो आप आपके पास अगर सारे डॉक्यूमेंट्स ऑलरेडी रेडी हैं तो आप दस बजे निकल जाएंगे और आपका एडमिशन का प्रोसेस जो स्टार्ट हो जाएगा। एडमिशन के लिए आपके पास बारह से लेकर सत्रह तारीख तक का काम है। बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, ये छः दिन, ये छः छः दिन आपके पास होंगे जिसमें आप अपना एडमिशन करवा सकते हैं। चाहे तो बारह तारीख को भी आप जा सकते हैं जैसे लिस्ट आए, अगर आपके पास आपके सारे डॉक्यूमेंट्स हैं तो। हम्म अब डॉक्यूमेंट्स में आपको सबसे पहले जैसे ही पता चलता है कि मेरा डाइट में नाम आया तो मेडिकल सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है। तो मेडिकल सर्टिफिकेट की जो भी मैंने प्रोसेस बताया, जो लाइंस थी उन लाइंस में अपना नाम लिख के आपको वो उस पर साइन स्टैम्प करवा लेनी है किसी भी एम बी बी एस doctor के पास जाके। मैंने अपने जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसमें जो ऑप्शन होता है अबाउट का, और जिसमें मैं अपने पेजेस डालती हूँ, कुछ शेयर करती हूँ आपके साथ, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं कि आ, मैंने एक बच्चे का डाला भी हुआ है फिटनेस सर्टिफिकेट, तो आप वहाँ से भी जाके उसको कॉपी कर सकते हैं। बस अपना नाम वहाँ पे एडिट कर देंगे हम। यही डिटेल्स वहाँ लिखनी है आपको, एम बी बी एस doctor से साइन कराना है। ये जैसे आपका नाम आता है किसी डाइट में, आपको सबसे पहले ये काम करना है, क्योंकि इसके बिना एडमिशन नहीं होता। मेरा खुद का एडमिशन शाम के पाँच बजे हुआ था क्योंकि मेरे पास मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं था। मैंने उस टाइम जाके गंगाराम हॉस्पिटल में बनवाया था। इसलिए आपको पहले से बता रही हूँ मैं कि आप अपना मेडिकल सर्टिफिकेट लेके जाएंगे, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, सर्टिफिकेट है तो सर्टिफिकेट भी लेके जाइए, नहीं है तो फिर ऐसे ही चले जाइए। ट्वेल्थ की मार्कशीट लेके जाएंगे, अपने डिजी लॉकर वाली है तो अपने प्रिंसिपल से साइन करवा लेंगे, अपनी कैटेगरी सर्टिफिकेट लेके जाएंगे, ई डब्ल्यू एस है तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लेके जाएंगे, और हाँ अपनी फ़ीस सबमिट करेंगे, जो भी आपको अठारह सौ अठारह सौ छत्तीस सौ रुपये सबमिट करनी है वो सबमिट करेंगे। आपको कौन से डाइट में आपका नाम आया उस पेज की का प्रिंट आउट निकालेंगे। आपने जब एडमिशन करवाया था तो एडमिशन के टाइम जो एप्लीकेशन फॉर्म था वो होना चाहिए आपके पास। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपने पास रखने हैं और फिर किसी डाइट में जाना है। हम्म तो ऑल the very best. कल लिस्ट आ जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा डाइट मिला। फर्स्ट में अगर आपको वो पसंद आता है डाइट तो आप चॉइस को लॉक करके फीस सबमिट करके अपने डाइट चले जाएंगे अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को लेके। अगर आपको नहीं पसंद आता आपका डाइट तो भी आपको सीट को, जैसे सीट को आपको क्या करना है, फ्लोट करना है कि मुझे सेकंड राउंड में दूसरी लिस्ट का वेट करना है कि मेरा किसी और डाइट में नाम आ जाए, तो आप सीट को फ्लोट करेंगे, सारे डॉक्यूमेंट्स देके वापस अपने उस डाइट में जाएंगे जहाँ पे आपको वो डाइट में नाम दिए हैं। ऐसा नहीं है कि आपने फ्लोट कर दिया और आप निश्चिंत हो गए कि मुझे अब जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको जाना फिर भी होगा, आप वहाँ जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे अपना, वो ओके करेंगे, फिर वो आपको सेकंड राउंड के लिए कंसीडर करेंगे कि हाँ ठीक है आपके डॉक्यूमेंट्स वैलिड है, तो आपको सेकंड राउंड में भेजा जाएगा आपका, अगर कोई और डाइट आपको चाहिए तो। और ये भी चांसेस नहीं है कि आप चाहें तो आपका डाइट चेंज हो जाए तो आपका चेंज हो जाएगा। कभी कभी होता है कि दूसरे राउंड में भी वही डाइट मिल जाता है, और कभी कभी होता है कि जो प्रेफरेंस थी उससे पहले वाला कोई डाइट मिलता है आपको। हम्म तो दोनों सिचुएशन आपको ध्यान में रख के ही सीट को फ्रीज या फ्लोट करना है, ये बात को आप अच्छे से समझ लेंगे। यही था छोटा सा वीडियो। हाँ, एक और था कि कॉल्स आ रहे हैं आपको, देखो अभी अभी तक कोई लिस्ट नहीं आई है और प्राइवेट डाइट वाले भी आपको कॉल नहीं करेंगे। जो डाइट का नाम मैंने आपको लिस्ट में शो किया था कि ये ये जो प्राइवेट डाइट है ये रिकॉग्नाइज है, वो प्राइवेट डाइट और गवर्नमेंट डाइट वो कभी भी आपको कॉल करके नहीं बुलाएंगे। ये जो डाइट्स होते हैं जो अदर स्टेट से आपका deled करा रहे होते हैं, रोहतक से या फिर किसी भी जगह से दूसरे स्टेट से करवा रहे होते हैं, बस आपको एग्जाम देने जाना होता है, ऐसा कुछ होता है उसमें, तो वो वाले आपको अभी कॉल कर सकते हैं कि एडमिशन करवा लीजिए ऐसे करके, लेकिन वो ऑथेंटिक नहीं है। आपको उसके लिए उनके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो अगर आप देख लेते हैं कि वो वैलिड है तो वो चल जाएगा आपका। लेकिन दिल्ली में एडमिशन के लिए अगर आप कह रहे हैं रेगुलर डाइट वाला, तो वो आपको कॉल करके नहीं बुलाएंगे, वो आपका एक ये जो पूरा प्रोसेस होता है इसी के थ्रू आपका एडमिशन लेते हैं। तो प्राइवेट डाइट और गवर्नमेंट डाइट से कोई आपको ऐसा कॉल नहीं आएगा। अदर स्टेट वाले होंगे वो तो आपको कॉल कर रहे हैं, भले वो दिल्ली में बिठा के आपको कोर्स कराएं, लेकिन वो अदर स्टेट का होता है, वैलिड होता है वो, ये भी ध्यान रखना है, वो पूरे इंडिया में वैलिड रहेगा, बस वो रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट होना चाहिए। ये ध्यान में रख के ही आप अपनी फीस वीस कुछ देंगे, और जो भी आगे का स्टेप है वो आपके ऊपर है कि आप कहाँ करवाना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। और सब कुछ मतलब पैसा बहुत मुश्किल से आता है, तो आपको सही जगह पे इन्वेस्ट करना है अपना पैसा। ओके, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बताइएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके जैसे जो भी स्टूडेंट को डाउट्स रहते हैं वो हम क्लियर कर पाएँ। अभी भी कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मैं उसका आंसर जब भी उसे देखूंगी कर दूंगी। Okay, thank you.